हमारी चैनल ग्यान विशेज को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत पूर्ण जानकारे के साथ दोस्तों हमारी चैनल ग्यान विशेज में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आजकल दातों में दर्द की समिश्या एक आम समिश्या हो गई है दोस्तों जब दातों में किडे लग जाते हैं तब दर्द असय होता है दोस्तो ये कीडे धीरे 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 दातों की जड़ों को खोकलाब बना देती है और दातों को निकालने की नौबत आजाती है विलाईती मेडिसनस में इसका कोई इलाज नहीं है इसमें दातों को निकालना ही पड़ता है लेकिन आयरुवेद में कई ऐसी चमतकारिक जड़ी बुटिया है जो दातों की कीड़ी को नश्ट करती है तो ऐसे ही एक चमतकारिक और दीव्य जड़ी बुटि के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा दस्तो इस दीव्य और चमतकारिक जड़ी बुटि का नाम है काक जंग इसके प्रयोग करने से दातों के किडे मर जाएंगे और साथ में दातों का दर्द भी नश्ट हो जाएगा। ये पोधा आपको भारत की सभी प्रांतों में आसाने से मिल जाएगा। दोस्तों देख लिजिए काग जंगा का इस प्रकार का पोधा होता है और गुलाबी रंग क सुन्दर पुस्प होते हैं। काग जंगा के पोधे के बारे में अधिक जान करे लेना चाहते हैं तो इसकी वीडियो की लिंक डिस्प्रिक्शन में दी हैं। वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। काग जंगा की जड़ को उकड़ने से पहले उस पोधे के पास तबी इस मूटी का प्रबाव आप पर होता है। जाता है, साथ में होने वाला दर्द भी खत्म हो जाता है। इसके अलावा भी इस पोधे के कांट का रोजाना दातुन करने से भी दांत स्वस्थ और सुन्दर बनते हैं। और दांत सालों पर स्वस्थ रहते हैं। तो दोस्तों ये थी दांतों के कीड़ी को नश्ट करने की एक छोटी सी महतोपूर्ण जानकारी वीडियो पसंद आने पर लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब शरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं जिससे हमारी चैनल की हर नई वीडियो आप तक जल्दी से पहुँच चके